आखिर रात में कुत्ते का रोना क्यों माना जाता है अशुभ? घटने वाली है ये बुरी घटना, जाने मान्यताएं। हिंदू धर्म में हर एक घटना के पीछे कोई ना कोई संकेत जरूर होता है। ये संकेत शुभ और अशुभ दोनों हो सकते हैं। कई बार आपने बड़े बुजुर्गों को देखा होगा कि जब कुत्ता रोता है तो वो उसे भगाने में लग जाते हैं। शास्त्रों में माना जाता है कि कुत्ते का रोना बहुत अशुभ संकेत होता है। कहते हैं कि कुत्ते का रात के वक्त रोना आने वाली किसी मुसीबत की तरफ इशारा करता है। आइए जानते हैं कुत्ते के रोने के पीछे और क्या शुभ संकेत होते हैं। बता दें, कुछ मान्यताओं के अनुसार कुत्ते का रात के वक्त रोना आने वाले संकट की ओर इशारा करता है। कहते हैं कि जिस व्यक्ति के घर के बाहर कुत्ता रोता है उसके घर में कुछ न कुछ अशुभ समाचार जरूर सुनने को मिलेगा। वहीं ये भी कहते हैं कि कुत्ते को आने वाली प्राकृतिक घटनाओं का पहले से ही आभास हो जाता है, जैसे भूकंप आदि, इसीलिए कुत्ते पहले से रोने लगते हैं। वहीं कुछ मान्यताओं के अनुसार कुत्ते सबसे ज्यादा तब रोते हैं जब उनके आसपास कोई बुरी शक्ति होती है। इस वजह से लोग अपने आसपास कुत्ते को रोता हुआ देख उसे भगाने लगते हैं। कहते हैं कि कुत्ते रोकर अपनी एकता की ताकत को दिखाते हैं। अगर एक कुत्ता रोता है तो दूसरा भी रोने लगता है। वहीं कहते हैं कि अगर घर से निकलते वक्त आपके घर के सामने कोई कुत्ता रोता हुआ दिखाई दे तो ये किसी अनहोनी का संकेत होता है। इसीलिए जब भी बाहर कुत्ता रोता दिखाई दे तो कुछ देर रुक कर घर से निकलें। वहीं कुछ मान्यताओं के अनुसार अगर किसी व्यक्ति के दरवाजे पर लगातार कुत्ता भौंकता है तो ये संकेत है कि परिवार में धन हानि होने वाली है। वहीं ये भी माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ति खाना खा रहा हो और उसी समय कुत्ते का रोना सुनाई दे तो ये भी अशुभ संकेत होता है।